Hello students, good morning. How are you all? I hope you all are doing good. Today we are going to learn the fourth lesson of your English book. आज हम आपके इंग्लिश बुक के फोर्थ लेसन को पढ़ेंगे। Lesson number four, a tiger tells his story. जो लेसन का नाम है वो ऐसा है, a tiger tells his story. एक टाइगर, एक बाघ अपना कहानी कहता है और बता रहा है। In this lesson we are going to learn और we are going to read about a tiger. और in this lesson we will know about a tiger. इस कहानी में हम एक टाइगर के बारे में पढ़ेंगे और एक टाइगर के बारे में जानेंगे। So listen carefully and try to understand the lesson. So let's start. A tiger tells his story. Do you know me? यहाँ पर टाइगर, यहाँ पे जो आप पिक्चर देख रहे हो एक टाइगर है, वो हमें पूछ रहा है डू यू नो मी, क्या आप मुझे जानते हैं? I am a member of the cat family. मैं एक बिल्ली परिवार का सदस्य हूँ। Member of the cat family. The lion, the leopard, the jaguar and the lynx are all members of the cat family. और कौन-कौन है कैट फैमिली में? The lion, the leopard, the jaguar and the lynx. ये सारे बिल्ली परिवार के सदस्य हैं। यहाँ पर टाइगर, ये जो बाघ है, वो अपने बारे में पूरा बता रहा है। हम आगे देखते हैं ये टाइगर अपने बारे में और क्या-क्या बताता है। यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हो एक बड़ा सा टाइगर है, है ना, और वो अभी अपना कहानी बताना शुरू किया। I am the largest member of the cat family. I am called a tiger. From the nose to the tail, I am 10 feet long. My weight is about 350 kilograms. यहाँ पर टाइगर कहता है कि मैं बिल्ली परिवार का या कैट कैट फैमिली का सबसे बड़ा सदस्य हूँ। मुझे एक शेर कहा जाता है, बाघ कहा जाता है। नाक से पूंछ तक मैं दस फुट लंबा हूँ। कितना लंबा है टाइगर? दस फुट लंबा है, नाक से पूंछ तक। मेरा वजन लगभग 350 किलोग्राम है। तो टाइगर का वजन कितना है, वेट कितना है? About 350 kilograms. We tigers live in different parts of Asia, but I live in India. The people of India have given me great honor. They have made me their national animal. Now they don't kill me for sport or for my skin. हम बाघ एशिया के विभिन्न भाग में रहते हैं, लेकिन मैं कहाँ पे रहता हूँ? ये जो शेर ये कहता है कि लेकिन मैं भारत, इंडिया में रहता हूँ। भारत के लोग ने मुझे महान सम्मान दिया है। उन्होंने मुझे अपना राष्ट्रीय पशु बना दिया है। एज you all know, है ना, आप सभी को मालूम है हमारा राष्ट्रीय पशु कौन सा है? टाइगर है। अब वे मुझे खेल के लिए या मेरी स्किन के लिए नहीं मारते हैं। My body has a lovely coat. It has the yellow color of an orange. I have narrow black strips on my body. My cheeks are white. The inner side of each leg is also white. I have a large white spot over each eye. My whiskers are also white. They are quite stiff. यहाँ पे ये टाइगर अपने शरीर के बारे में बता रहा है, उसका कलर क्या है और वो है ना कैसा कैसा बॉडी का पार्ट्स है उसके बारे में बता रहा है। My body has a lovely coat. मेरे शरीर में एक सुंदर कोट है। कोट मतलब क्या है? Coat means the hair that covers an animal's body. Coat बोलने से जो एनिमल्स, जानवरों के शरीर में जो बाल होते हैं ना, उनको, है ना। तो यहाँ पे शेर बोलता है मेरे शरीर में एक सुंदर कोट है। अनार में जो पीला रंग होता है ना, वैसे ही मेरे शरीर का रंग है।
मेरे शरीर पर संकीर्ण काली पट्टियाँ है। मेरे गाल सफ़ेद है। यहाँ पे आप देख सकते हो पिक्चर में टाइगर का गाल सफ़ेद है। प्रत्येक पैर का भीतरी भाग भी सफ़ेद होता है। यहाँ पैर आप देख सकते हो, पैर का नीचे निचला भाग सफ़ेद है। मेरे हर आंख पर एक बड़ा सफ़ेद चिन्ह है। मेरी मूछें भी सफ़ेद है, वे काफ़ी कड़क है। तो यहाँ पर टाइगर कहता है उसका चीक्स, उसका पैर का निचला भाग और उसका मूछ, ये सारे सफ़ेद है। और जो टाइगर का मूछे होते हैं ना, वो थोड़ा स्टिफ होते हैं, कड़क होते हैं। My eyes are large and round. I can see things clearly at night. I have sharp ears and a good nose. I can hear the lowest sound. I can smell things from a distance. My paws have pads. They make no sound when I walk or run. मेरी आंखें बड़ी और गोल है। मेरी मैं चीज़ों को रात में स्पष्ट रूप से देख सकता हूँ। मेरे पास तेज कान और अच्छी नाक है। मैं सबसे कम कम से कम आवाज़ सुन सकता हूँ। मैं दूरी से ही चीज़ों को स्मेल कर सकता हूँ। मेरे पे, पैर में पैड है, पंजे में है ना, मेरे पंजे में पैड है। जब मैं चलता हूँ या दौड़ता हूँ वे कोई आवाज़ नहीं करते हैं। तो यहाँ पे जो ये पंजा होता है टाइगर का पंजा, उसके निचला भाग में एक कोमल मुलायम वाला मांस होता है, जिसकी वजह से टाइगर जब चलता है या दौड़ता है कोई आवाज़ नहीं होता है। Meat is my favourite food. I don't like fruit, milk or vegetables. I like the flesh of pigs, goats and deer. I also like buffalo meat. I kill an animal only when I am hungry. I never kill for sport. यहाँ पे टाइगर कहता है, है ना, उसको क्या खाने में पसंद है? मांस मेरा पसंदीदा भोजन है। मुझे फल, मिल्क या सब्जियां पसंद नहीं है। मुझे सुअर, बकरियां और हिरन के मांस पसंद है।
मुझे भैंस का मांस भी पसंद है। मैं एक जानवर को मारता हूँ जब मुझे भूख लगता है। मैं खेल के लिए कोई जानवर को कभी नहीं मारता। तो यहाँ पे हम आगे देखते हैं और क्या-क्या टाइगर अपने बारे में बताता है। I don't like the hot sun. I love the cool shade of the forest trees. I sleep by day and hunt by night. I don't hunt in packs. I love to hunt alone. I like to eat in a quiet place. So I drag my kill to a corner. After eating my fill, I go to a pool of river for water. यहाँ पर टाइगर कहता है कि मुझे गर्म धूप, गर्म धूप पसंद नहीं है। मुझे जंगल के पेड़ों की शांत छाया पसंद है। मैं दिन को सोता हूँ और रात को शिकार करता हूँ। यानी टाइगर जो है ना वो रात दिन को सोता है और रात को शिकार करता है। मैं झुंड में शिकार नहीं करता, अकेले शिकार करना मुझे पसंद है। मैं एक शांत जगह में खाने के लिए पसंद करता हूँ, इसलिए मैं अपने शिकार को एक कोने में खींच के ले जाता हूँ। जितना मैं खा सकता हूँ उतना खाने के बाद मैं पानी पीने के लिए एक पूल या नदी पर जाता हूँ। यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हो ना, टाइगर खाने के बाद वो पानी पीने के लिए एक नदी में गया है और पानी पी रहा है। तो आगे देखते हैं। I can run very fast. I can swim also. I am not good at climbing trees, but I can jump to great heights. I can jump to a height of 18 feet. यहाँ पे टाइगर कहता है कि मैं बहुत तेज से दौड़ सकता हूँ, मैं तैर भी सकता हूँ, यानी टाइगर तैर भी, स्विम भी कर सकता है। मैं पेड़ों पर चढ़ने में अच्छा नहीं हूँ, लेकिन मैं महान ऊंचाई पर से कूद सकता हूँ। मैं 18 फीट की ऊंचाई तक कूद सकता हूँ, है ना। टाइगर यहाँ पे बताता है। नीचे और देखते हैं। Forest is my home. When I was young, I lived with my mother in a cave.
I had a brother and a sister also. How I loved both of them. I don't know where they are now. यहाँ पर टाइगर कहता है जंगल मेरा घर है। जब मैं छोटा था मैं अपनी माँ के साथ गुफा में रहता था। मेरे मेरा एक भाई और एक बहन भी थे। कैसे मैं उन दोनों को प्यार करता था, मुझे नहीं पता वे अब कहाँ है। We lived with our mother for one year. She gave us lesson in hunting. She was a very good teacher. She taught us the art of hunting. We learnt this art very quickly. Now our mother didn't have to hunt for us. We could easily hunt for our own food. So we made separate homes for ourselves. My own home is in a big cave in the forest. यहाँ पर टाइगर अपने घर के बारे में बता रहा है। एक साल तक, एक साल के लिए अपनी माँ के साथ रहते थे। उसने हमें शिकार कैसे करते हैं सिखाई। वो बहुत अच्छी टीचर थी। उसने हमें शिकार की कला सिखाई। हमने इस कला को बहुत जल्दी से सीखा। अब हमारी माँ को हमारे लिए शिकार करना नहीं पड़ती है। हम आसानी से अपने भोजन और खाने के लिए शिकार कर सकते हैं। इसलिए हमने अपने लिए अलग से घर बनाया। मेरा अपना घर जंगल में एक बड़ी गुफा में है। यहाँ पर टाइगर बताया उसका अपना घर जंगल के एक बड़ी गुफा में है। तो आगे देखते हैं और क्या टाइगर बताता है। Some years ago, we tigers were many thousands in number. We lived in forest and had enough to eat. We ate the flesh of wild animals, but then men started killing us. He cut down the forest where we lived. He became our enemy. यहाँ पर टाइगर कहता है कुछ साल पहले हम टाइगर्स संख्या में, नंबर्स में कई हजारों थे, यानी बहुत सारे थे। हम जंगल में रहते थे और खाने के लिए पर्याप्त था, खाने के लिए बहुत सारा था। हम जंगली जानवरों के मांस खाते थे, लेकिन उस समय इंसान हमें मारना शुरू कर दिया।
उन्होंने जंगल को काट दिया जहाँ हम रहते थे। वो हमारी दुश्मन बन गया। यहाँ पे इंसान क्या हुआ? टाइगर का दुश्मन बन गया। The dog is the natural enemy of the cat. The mongoose is the natural enemy of the snake. But we tigers have no natural enemy. Only man is our enemy. He has taken away from us our home and our food. Some of the tigers are very angry. They have become man eaters. है ना? यहाँ पर टाइगर लास्ट में कहता है, कुत्ता बिल्ली का प्राकृतिक दुश्मन है, नेवला सांप का प्राकृतिक शत्रु है, लेकिन हम बाघों के पास, टाइगर का, टाइगर्स के पास कोई प्राकृतिक दुश्मन नहीं है, केवल इंसान हमारा दुश्मन है। उसने हमसे हमारे घर और हमारे भोजन खाने का दूर ले लिया है। कुछ बाघ, कुछ बाघ तो कुछ टाइगर्स अभी बहुत गुस्से में है, वे मांसाहारी बन गए हैं, है ना। यहाँ पर टाइगर कहता है कुछ टाइगर्स लोग तो इंसान के ऊपर बहुत गुस्से में है और वे क्या हो गए हैं, वे मांसाहारी मैन ईटर्स हो गए हैं। तो in this lesson we learn about a tiger, है ना। एक टाइगर के बारे में हम पढ़े, है ना। टाइगर कौन सा फैमिली का है? कैट फैमिली का है। और कौन-कौन कैट फैमिली में है? लायन, लेपर्ड, जगुआर, लिंक्स, ये सारे कैट फैमिली के हैं। और tiger largest member of the cat family. ये जो टाइगर है वो कैट फैमिली का लार्जेस्ट मेंबर, सबसे बड़ा सदस्य है। और यहाँ पे सारे टाइगर के बारे में हम डिटेल्स में पढ़े। तो आपका होमवर्क क्या है? You have to watch the video carefully and try to understand the lesson. आपको ध्यान से वीडियो को देखना है और लेसन को समझने के लिए कोशिश करना है। और दूसरा होमवर्क ये है, ये जो हर पेज के नीचे जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स और उनका मीनिंग्स रेड कलर में दिया गया है, उनको आपके नोटबुक में लिखना है और उनके मीनिंग्स को लर्न करना है। ये आप लोग का दूसरा होमवर्क है। Thank you.